तो नमस्कार आदाप सस्रियकाल दोस्तों मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल राजस्थान ग्यान में तो दोस्तों आज है 21 जन्वरी और 21 जन्वरी के करंट अफेर्स लेके मैं आपके सामने उपस्तित हूँ तो बिना देरी के शुरू करते हैं आज के करंट सबसे पहली बात है सडक सुरक्षा मा है कब से कब बनाया जा रहा है तो दोस्तों कुछ दिन पहले आज से पांच या साथ दिन पहले मैंने आपको पढ़ाया था सडक सुरक्षा सपता है कब बनाया जा रहा है ना तो उस दिन हमने पढ़ा था सपता है वो 18 जन्वरी से सब्सक्राइब कर दिया है मतलब जो एक सब्सक्राइब तक पैदा की जाती थी वह है अब एक माह तक पैदा की जाएगे और उसकी डेट क्या है 18 जनवरी से 17 फरवरी और कौन है दोस्तों हमारे मिनिस्ट्री ओफ रोड ट्रांसपर्ट एंड हाइवे नितिन गड़करी जी है हमारे मिनिस्टर ठीक है और रोड एक्सिडेंट में हमारे उस तिन में मैंने एक डेटा आपको बताया था लगबक डेड़ लाख लोगों की मृत्यू होती है प्रतिवर्ष और लगबक साड़ी तो यह संघर से शिक्षर तक सबसे पहला कोशन तो यह ही बनता है कि यह बुक किस ने लिखी तो यह बुक लिखने वाले राइटर का नाम है जनार्दन सिंग गहलोत तो जनार्दन सिंग गहलोत दूसरा कोशन बनता है यह गहलोत साब है कुन यह दोस्तों हमारे राजस्थ है इस पुस्तक पर इन्होंने लिखा है अपने राजनितिक करियर के बारे में यह एक अच्छे राजनितिक गया है प्लस अच्छे समाथ से भी है तता अपने देश राज्य में उन्होंने कबड़ी खेल को ले के बहुत कुछ किया है न वही हम देखते हैं कि जो भैरो सिंग शेखावत हमारे मुख्यमंत्री हुए थे तीन बार मुख्यमंत्री बने थे भैरो सिंग शेखावत उनको जिरों ने हराया था वो जनारतन सिंग गहलोत ने हराया था और इन्होंने अपनी एक स्टोरी बताई थी कि जब मैं चुनाओं में खड़ा हुआ था मैं जिस छेत् से टिकट लिए उन्हें लगा कि ये तो नया परसन है इसको हराना आसान होगा लेकिन मैंने उनको हरा दिया था तो ये मतलब खुद की एक बहुत बड़ी उपलब्दी बता रहे हैं कि उस मुख्य मंत्री का जो दो-तीन साल तीन बार उनका कार्या काल रहा उसको एक नए खिल में विद्धिक परिवार से नहीं था तो मेरे पास पैसे बी नित कुनाओं में खर्च करने के लिए तो मैं उनसे डोनेशन मागता था हो दोनेशन कैसे मांगता था घर घर जाके हैं एक note उनसे मांगता था कि आप मुझे एक note दीजिये और एक vote दीजिये ऐसे इनों ने अपने story बताई और ऐसी story-ah उनों ने अपने book में लिखी है संखर से शिक्कर तक ठीक है इसके अलावा इनों ने क्या किया है इसके अलावा इनों ने एशियाड खेलों में कबड़ी को शामिल करवाया है दोस्तों कबड़ी हमारे राजस्थान का एक गेम है उसको पहले एशियाई खेलों में कबड़ी शामिल नहीं किया जाता था इसकी भी उन्होंने एक स्टोरी बता रखे है कि पहले एशियाई खेलों में कबड़ी शामिल कुछ झिलाड़ी बुला छेयर और सारे रूल समझा दियुए तो तीन सालों में चाहिना वाले अच्छे कि खेलना सीक गए और उसके बाद में कबडी को एशया ही खेलों में एक खेल के रूप में शामिल करल लिया गए तो एक महानतम उपलब्दी यह हो गई इनको कबड़ी किंग के रूप में भी जाना जाता है दोस्तों हाना क्योंकि कबड़ी के छेत्र में इन्हों ने उत्कुर्ष्ट योगदान दिया था 1964 में उन्होंने कबड़ी लीग की स्थापना भी करी थी लगबग 31 देशों तक विश्व के 31 देशों तक इन्होंने कबड़ी को पहुंचाया और हमारी जो प्रो कबड़ी लीग है जैसे कि पिंक पैंथर है हमारी जैपूर की ऐसी इन्होंने प्रो कबड़ी लीग की स्थाप अपना करना सबसे बड़ा योगदान इनको माना दाता है क्योंकि क्रिकेट के बाद में अब IPL जो होते हैं उनमें कबड़ी सबसे रदा लोग पुरिया हो रहा है तो यह बहुत बड़ी उपलब दिया दोस्तों और अभी यह क्या कर रहे हैं अभी यह कबड़ी को ओलंपिक गेम्स में शामिल करवाने के लिए प्रियासरत है और वरत्मान में हमारे राजस्तान ओलंपिक संके सदश्य भी है तो इनकी कहानियों से आपको यह तो पता ही चल गया होगा कि महानतम परसनलिटी है बहुत ही अच्छे परसन है अच्छा योगदान दिया है हमारे राजस्तान में तो इसलिए इनकी बुक का नाम हमें याद होना चाहिए ऐसे ही फेमस परसन की बुक हमसे एक्जाम्स में पूछी जाती है ठीक है तो इतनी सब कहानी सुनने के बाद में तो आप नहीं भूलोगे शायद इस बात को ठीक है राजपत पर फ्लाई पोस्ट करन फ्लाई पोस्ट तो पहली बार इस फ्लाई पोस्ट की अगुवा कोई महिला बन रही है और वो महिला का नाम है स्वाती राजपत तो प्रथम बार बन रही है इसलिए इंपोर्टेंट है प्लस हमारे लिए और इंपोर्टेंट क्यों है क्योंकि है हमारे ही राजस्थान के प्रेम पूरा गाओं की रहने वाली है तो राजस्तान की किसी गाओं की वूमन इतना बड़ा मतलब भारत में जो पहली बार कोई कारिया हो रहा है वो कर रही है तो हमारे लिए और भी इंपोर्टेंट कोशन बन जाता है ठीक है तो याद रखेगा स्वाती राजपत देखो और स्वाती ही इनका नाम है गजेंद्र सिंह कुटावत का नेधन हो गया है। आप सब को पता है के बारे में उद्यपूर की दिन में नेधन हो गया है तो पिछले चार महीनों में दोस्तों हमारे विदानसबा से चार विधायकों निधन हो चुका है इनमें तीन कांग्रेस के हैं एक भाजबा के हैं मतलब 200 हमारे कुल सीटे हैं अब इसमें से चार खाली हो चुकी है अब हमारे पास 116 विधायक ही बचे हैं तो चार सीटों के लिए फिर से हमें उपचुनाव करवाना पड़ेगा इसे उपचुनाव होते ह तो अगर सीट बीच में खाली हो चाती है और फिर से चुनाव करवाना पड़ता है किसी रीजन की वज़े से तो उसे क्या बोलते हैं उपचुनाव ठीक है तो कौन-कौन से विधायकों की अब तक इम्रत्यू हो चुकी है सबसे पहले कैलास्त रिवेदी जी अक्टूबर म से थी भाजबा की विधायक थी तीन तो यह हो गए और एक हो गए अपने अब कजंदर्शर्फेंग शकतावत तो दोस्तो अक्टूबर फिर नौंबर फिर इनका वे नौंबर में और फिर इनका जन्रवरी books exists तो है विधान सभा में अब 200 में 116 में ही विधायक बचे हैं तो मार्च में इनके चार सेटों के लिए उपजनाव करवाएं जाएंगे ठीक है एक इंडिया इनोवेशन इंडेक्स आया था उसमें राजस्थान का स्थान कौन सा था देखो पहला इस्थान तो राया करनाटका का यह भी आप लिख सकते हो दोस्तों मैं सारी चीज लिखती नहीं कुछ चीज बोल के बता देती हो आपको इंपोर्टेंट लगे आप लिख लिया करो हना तो पहला स्थान तो था करनाटका का और दूसरा स्थान है भारत में राजस्थान से अपन को मतलब नहीं है को जारी करता है निति आयोग जारी करता है यह इंडेक्स यह चीज भी आप याद रखेगा तो निति आयोग द्वारा जारी कि आता है अमेरिकी इतिहास में सेकंड जन्टलमेन का उपनाम पाने वाले पहले विक्ति कौन है किसे देखो फर्स लेडी और फर्स परसंट तो एक हो अमेरिकी रास्टपती और उनकी वाइफ को बोला ही जाता है लेकिन सेकंड जेंटलमेन का जो यह पद्ध है यह पहली बार बनाया गया है मतलब नाम पहली बार बनाया गया तो यह किसे दिया गया है यह दिया गया है कमला हैरिस के पति जो है डगलस एम होफ उनको दिय गया है ठीक है तो डगलस कमला हैरिस मां के उपराष्ट पती है उपराष्ट पती के हस्बेंड है तो उनको यह पत दिया गया है सेकंड जेंटलमेन ठीक है तो नाम याद रखिया का डगलस एम होफ जो बाइडन अपन सुन रहे हैं ते दिन से अमेरिकी राष्ट पती चुने गए हैं अगले 6-7 महिनों तक या एक साल तक तो जड़्चा में रहेंगे ही रहेंगे वैसे तो अमेरिकी रास्तपती सारे साल मतलब हमेशा ही जड़्चा में रहते हैं क्योंकि विश्वरा करते हैं